नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत और मैं एक एनजीओ कंसल्टेंट हूँ। और आज की वीडियो में हम देखेंगे, अगर आपने 12A के लिए या फिर 80G के लिए अप्लाई किया है तो अप्लाई करने के बाद, अप्लाई करने के एक या दो महीने के बाद आपको एक लेटर आता है जिसे हम क्वेश्चनरी कहते हैं। तो उस क्वेश्चनरी का जवाब कैसे दे वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। बहुत बार क्या होता है कि हमें खुद ही कंफ्यूज होते हैं कि डिपार्टमेंट एक्चुअली हमसे क्या चाहता है। ओके, क्योंकि 20-25 पॉइंट रहते हैं, कन्फ्यूजन रहता है, कुछ टेक्निकल वर्ड रहते हैं जो हमें समझ में नहीं आते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आज मैं इसी वीडियो में आपकी मदद करता हूँ। ओके, तो देखिए यहाँ पे आपको लेटर आ जाएगा और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि application for registration under section 12A। अगर आपने 80G के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पे 80G का आएगा, 12A के लिए अप्लाई किया है तो 12A का सेक्शन आएगा। ओके, उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, देखिए ये क्या है पहला पॉइंट। ऐसे बहुत सारे पॉइंट है जो हमें इनका जवाब देना है। कैसे देना है? प्रोफेशनली देना है। ओके, तो आज हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो देखिए पहला पॉइंट कहता है कि डिक्लेरेशन लगेगा, कि डिक्लेरेशन किस चीज़ का लगेगा, दैट कि no part of the income of the trust, non trust और नॉन प्रॉफिट कंपनी, कि हमारा जो संस्था का जो प्रॉफिट है वो इनडायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारा जो मेंबर्स है, कमेटी मेंबर्स है, ट्रस्टीज़ हैं, उनके बेनिफिट के लिए नहीं होगा। इसका क्या हमें देना है? डिक्लेरेशन देना है। इसका अगर आपको फॉर्मेट चाहिए तो मेरे पास है, मैं आपको दे दूंगा, लेकिन मिनिमम फ़ीस लगेगी। फ्री में चाहिए तो गूगल यूट्यूब सर्च कर सकते हैं। ओके, दूसरा पॉइंट है देखिए फ्रेंड्स कि note on note specifying the main area of your charitable religious activities. तो आपकी संस्था जिस भी फील्ड में काम करती है, जिस भी कैटेगरी के लिए काम करती है, उसका एक नोट लिखना है आपको एक डेढ़ पेज का कि क्या क्या काम करती है और क्या काम आगे करने वाली है। ओके, देखो यहाँ पे लिखा है कि main area of your charitable activities, जैसे सोशल, जैसे रिलीफ ऑफ the poor है, एजुकेशन है, मेडिकल रिलीफ है, उसमें भी सब कैटेगरीज कुछ रहती हैं, तो आपको डिपार्टमेंट को बताना है। और आने वाले देखिए यहाँ पे लिखा है कि to be undertaken in the next two years, यानी आने वाले दो साल में संस्था क्या काम करना चाहती है, संस्था का उद्देश्य क्या है, वो भी आपको इस नोट के माध्यम से बताना है। कहाँ बताना है? इस पॉइंट नंबर टू में बताना है। ओके, इसका भी फॉर्मेट मेरे पास है, अगर आपको चाहिए तो आप मुझसे मांग सकते हैं। तीसरा है फ्रेंड्स एनओसी। एनओसी किसका लगेगा? आपकी संस्था जहाँ भी रजिस्टर्ड है वहाँ का उस ओनर का एनओसी लगेगा। अगर आपकी जगह खुद की जगह है और आपकी खुद की जगह पे संस्था का रजिस्ट्रेशन ऑफिस है तो आपका खुद का ओनरशिप प्रूफ लगेगा। ओनरशिप प्रूफ मतलब light bill, phone bill, gas bill, ये कुछ ना कुछ प्रूफ दिखाने के लिए लगेगा। उसके साथ एनओसी अटैच करनी पड़ेगी आपको। ओके, इसका भी फॉर्मेट मेरे पास है, अगर आपको चाहिए तो मांग सकते हैं। वही कंडीशन है, मिनिमम फीस लगेगी। फ्री में चाहिए तो गूगल यूट्यूब जिंदाबाद।
ओके फ्रेंड्स, तो देखिए चौथा पॉइंट है please attach certified copy of annual accounts. ये तो सिंपल है, आपको याद ही आया होगा, एनुअल अकाउंट्स मतलब ऑडिट रिपोर्ट। ओके, उसके बाद है पांचवा point, please attach certified copy of the trust deed. अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ध्यान से, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, सर्टिफाइड कॉपी, सेल्फ सर्टिफाइड नहीं बोला है। सर्टिफाइड अगर कभी कभी उनको अगर डाउट होता है ना तो बोलते हैं सर्टिफाइड कॉपी ले लीजिए। तो सर्टिफाइड कॉपी कहाँ से मिलेगा आपको? चैरिटी कमिश्नर के या फिर रजिस्ट्रार के ऑफिस से आपको मिलेगा, वहाँ से सर्टिफाइड कॉपी आपको लेनी है। ओके, अगर आप अगर आपके पास टाइम नहीं है, उतना वक्त नहीं है, तो फिर सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी आप दे सकते हैं। सेल्फ सर्टिफाइड मतलब खुद ही सिग्नेचर्स कीजिए, संस्था का स्टैंप लगाइए और अपलोड कर दीजिए। ओके, ट्रस्ट है तो ट्रस्ट डीड लगेगा, सोसाइटी है, सेक्शन एट कंपनी है तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन लगेगा। इसका मतलब ये मेमोरेंडम लिखा मतलब खाली मेमोरेंडम देना नहीं है, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन भी आपको साथ में अटैच करना है। ओके, तो ज़्यादा दिमाग लगाने का नहीं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट है please attach a copy of the proof of identity of the main trustees. यानी जो भी आपके देखिए ट्रस्ट है, सॉरी फ्रेंड्स ट्रस्ट है तो ट्रस्टीज़ के केवाईसी लगाइए, जितने भी सारे ट्रस्टीज़ है। अगर सोसाइटी है तो प्रेसिडेंट सेक्रेटरी के केवाईसी लगाइए, बाकी के लगाएं तो बेटर ही है, लेकिन कम से कम प्रेसिडेंट सेक्रेटरी और ट्रेजरर के लगा ही लगाना ही बेहतर है। ओके, और सेक्शन एट कंपनी है तो डायरेक्टर के आपको केवाईसी अटैच करने हैं। ओके, उसके बाद है सातवां point, please attach notes on activities conducted. देखिए ऊपर भी एक नोट्स ऑन एक्टिविटीज़ आया था और यहाँ पे भी नोट्स ऑन एक्टिविटीज़ आया है, लेकिन जो ऊपर वाला था ना वो फ्यूचर में हम क्या करने वाले हैं उसके रिलेटेड था, और ये जो नोट्स ऑन एक्टिविटीज़ है ये प्रीवियस यानी पिछले सालों में हमने क्या काम किया है उसके बारे में हमको यहाँ पे बताना है। ओके, देखिए यहाँ पे लिखा भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए during the last three years, इससे ही समझ में जाइए आप कि ये पिछले कामों के बाद बारे में पूछ रहा है। ओके, तो यहाँ पे जो आपने जो भी एक्टिविटीज़ की हैं उनके फ़ोटोग्राफ लगाइए। एग्जाम्पल के लिए आपको बताता हूँ, एक फ़ोटो लगाइए, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन लिखिए कि आपने इस गांव में इतने लोगों को इतनी मदद की है। जैसे मानो एग्जाम्पल के लिए आपने किसी को कपड़े डिस्ट्रीब्यूट किए हैं तो बताइए कि हमने दस, बीस, पचास लोगों को कपड़े दे दिए हैं, इस गांव में दे दिए हैं। ओके, ऐसा डिस्क्रिप्शन देना है आपको फ़ोटो के नीचे। ओके, आठवां पॉइंट है अपना हमारा, please attach details of donations made. अगर आपकी संस्था ने किसी दूसरे संस्था को अगर डोनेशन दिया है तो उसकी रिसिप्ट, उसके डिटेल्स आपको यहाँ पे देने हैं।
नौवां पॉइंट है please attach details of donation received. ये बहुत बड़ा पॉइंट है फ्रेंड्स, और यही इसके वजह से ही बहुत सारे लोगों का 12A नहीं मिलता, एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है। बहुत बार क्या होता है कि हम ऑडिट रिपोर्ट ऐसे ही चवन्नी बचाने के लिए बच, मुझे संस्था का एक बात समझ में नहीं आती फ्रेंड्स कि संस्था बनाते हैं लेकिन जब कंप्लायंस की बारी आती है, जब ऑडिट करने की बारी आती है, फिर 150 को देखते हैं, सौ दो सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, अगर कम दाम में कोई देता है बना के तो उससे लेते हैं। उसके वजह से क्या होता है कि वो कैसे भी अमाउंट डाल देता है उसके अंदर। लेकिन हम जब हम ऑडिट करते हैं तो हम ये सोचते नहीं कि फ्यूचर में हमें 12A में, 80G में, FCRA में हमें रजिस्ट्रेशन लेना है तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें बैलेंस शीट बनानी है। क्योंकि क्या होता है, एग्जांपल के लिए मानो हमने ऑडिट ऑडिट रिपोर्ट में बड़ा चढ़ा के अगर डोनेशन दिखाया, समझ में आ रहा है फ्रेंड्स मैं क्या बता रहा हूँ? अगर हमने ऑडिट रिपोर्ट में बड़ा चढ़ा के अगर डोनेशन दिखाया तो दिक्कत यहाँ पे आती है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपने जो भी डोनेशन दिखाया है ऑडिट रिपोर्ट में उसकी रिसिप्ट हमें बताइए। रिसिप्ट मतलब आप जो रिसिप्ट काट के देते हैं ना लोगों को, उसके सैम्पल कॉपीज़ यहाँ पे अटैच करने पड़ते हैं। देखिए, with sample copies of donation receipt of major donations, okay. उसके साथ साथ ही जो हमें डोनेशन देते हैं उनका नाम, देखिए यहाँ पे उनका नाम, डेट, कंप्लीट पोस्टल एड्रेस के साथ, अमाउंट के साथ हमें डिटेल्स देने पड़ते हैं। और यहीं हम मार खाते हैं। ये जो चवन्नी, ये जो चवन्नी बचाने की जो आदत है ना आपकी, कि हर टाइम रोते रहने का, भाई हमारी संस्था है, कम दाम में दीजिए, कम दाम में दीजिए, तो सामने वाला आदमी ना आपको कैसे भी ऑडिट रिपोर्ट थमा देता है और बाजू में हो जाता है। लेकिन उस चवन्नी बचाने के चक्कर में आप लाखों का आगे नुकसान करते हैं, ये आपको समझ में ही नहीं आता है। ओके फ्रेंड्स, बाकी समझ अगर जो भी मैंने कहा वो समझ में आया तो ठीक है, नहीं आया तो देखिए स्किप करके आगे। ओके, दसवां पॉइंट है please attach details of your bank accounts. अब यहाँ पे भी देखिए बहुत सारी संस्था गलती करती है, संस्था तो खुलती है लेकिन बैंक अकाउंट नहीं खुलती। बाद में फिर डिपार्टमेंट को डाउट होता है कि भाई आपने तो ऑडिट रिपोर्ट में इतना बड़ा चढ़ा के डोनेशन दिखाया है, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, और फिर भी आपने बैंक अकाउंट नहीं खोला। क्यों नहीं खोला भाई? पैसा नहीं है ऐसा भी रीज़न नहीं है, पैसा तो है। तो इसी की वजह से भी आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है या फिर रिजेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्योंकि जो सर्टिफिकेट है ना, ये क्रूशियल डॉक्यूमेंट है। ये 12A का सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। डिपार्टमेंट ऐसे ही बांटने को नहीं बैठा है किसी को भी आ जाओ ठप्पा मार के ले जाओ। ये जेन्युइन जो काम करती हैं, जो चाहती हैं, जिनको मालूम है कि कैसे अच्छी तरह से कोई भी काम करना, बस उसी संस्था को ये सर्टिफिकेट मिलता है। ओके, लोगों को क्या है, लोगों को क्या लग रहा है मालूम है क्या फ्रेंड्स कि हमने चार पाँच हज़ार डाल दिया, संस्था बनाई तो बस अभी लाखों का डोनेशन मिलेगा। ऐसे नहीं होता। अगर पाँच हज़ार डाल के संस्था बना के अगर लाखों का डोनेशन मिलता तो इस दुनिया में काम कोई भी नहीं करता। हर कोई कंपनी संस्था में इन्वेस्टमेंट करता, पाँच हज़ार की संस्था बनाता और हर साल लाखों का डोनेशन मिल जाता। ओके, गवर्नमेंट से, लोगों से, सी एस आर फंड से। तो जागिए और आँख खोल के सोचिए, संस्था को आगे बढ़ाना है तो हर तरह के लोगों को आपको इकट्ठा करके लेन साथ चलना पड़ेगा। ओके, चलो जाने दो, आपको इस समझ में नहीं आता, आगे बढ़ते हैं। तो ग्यारहवा पॉइंट है हमारा प्लीज़ फाइल अंडरटेकिंग। तो देखिए यहाँ पे अंडरटेकिंग देना है। अंडरटेकिंग किस चीज़ का देना है कि आप इन्फ्रिंजमेंट नहीं करेंगे, किसका, फर्स्ट प्रोविज़ो टू टू फिफ्टीन। यानी इसका सिंपल वर्ड में आपको बताता हूँ कि संस्था ऐसा कौन सा भी नहीं काम करेगी जो बिजनेस जैसा हो, मतलब आप किसी से पैसा नहीं ले सकते। अगर आपने किसी लिए कोई काम किया है, फॉर एग्जांपल आपने किसी को कपड़े मुफ्त में बांटे हैं, तो मुफ्त का मतलब है कि टोटली फ्री में दे दिए आप। ऐसा नहीं कि आपने कपड़े दे दिए उसको तो उससे आप कुछ ले लो, तो उससे आप अगर कुछ लेते हैं तो फिर वो चैरिटी एक्टिविटी नहीं हुई, वो तो बिजनेस हो गया। तो इसलिए यही क्लॉज कहता है कि आप बिजनेस या फ़ी या किसी भी तरह से पैसा आप लोगों से नहीं ले सकते। ओके, अगर लेता है आप तो बिजनेस एक्टिविटी हो जाएगी, चैरिटेबल एक्टिविटीज़ नहीं हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो इसका एक अंडरटेकिंग देना है, सारे जो भी आपके कमेटी मेंबर्स हैं उसको साइन करना पड़ेगा। इसका भी फॉर्मेट मेरे पास है, चाहिए तो ले सकते हैं, नहीं चाहिए तो गूगल यूट्यूब जिंदाबाद। देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है please furnish your telephone number and email address. ये तो आपको समझ में आया होगा कि जो भी मेन ट्रस्टीज है उनके या फिर सारे लोगों के टेलीफोन नंबर और ईमेल एड्रेस दे दीजिए। अगला पॉइंट है please specify the category of. ये जो सेक्शन है ना फ्रेंड्स टू फिफ्टीन का, इसके अंदर कुछ कैटेगरीज है। देखिए यहाँ पे दिखा हुआ है रिलीफ, देखिए relief of the poor, education, yoga, medical, preservation of, इसमें आप कौन सी चीज़ में काम करते हैं वो आपको देना है। ओके, बाकी कुछ इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगला पॉइंट है हमारा चौदह नंबर का कि ये देखिए, हम अगर हमारे ट्रस्ट डीड है तो ये कुछ क्लॉजेस हैं चार, वो हमें चेक करने पड़ते हैं। अगर सोसाइटी है तो हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हम मानते हैं कि ये सारे क्लॉजेस सोसाइटी में रजिस्टर्ड होते हैं। क्योंकि सोसाइटी जो रजिस्टर्ड होती है वो ऑलवेज चैरिटेबल एक्टिविटीज़ के लिए रजिस्टर्ड होती है, लेकिन ट्रस्ट डीड ऐसा नहीं होता फ्रेंड्स। ट्रस्ट डीड कुछ प्राइवेट ट्रस्ट रहते हैं, कुछ पब्लिक ट्रस्ट रहते हैं। तो यहाँ पे इसलिए प्रिकॉशन लेने के लिए डिपार्टमेंट कहता है कि अगर ये क्लॉजेस नहीं है आपके अंदर, ट्रस्ट डीड के अंदर, तो आपको इंक्लूड करके इंक्लूड करके बाद में फिर से अमेंडमेंट कॉपी अप्लाई करना है, यानी यहाँ पे अपलोड करनी है। देखिए यहाँ पे लिखा है अमेंडेड ट्रस्ट डीड, यहाँ पे लिखा है अमेंडेड ट्रस्ट डीड मेमोरेंडम। आपको क्या करना है, देखिए फाइल करना है, file a certified copy of the amended trust deed. यहाँ पे हर जगह पे लिखा है file certified copy of the amended trust deed, यानी अगर क्लॉजेस नहीं है तो वो चेंज करके अमेंड करके फिर से आपको अप्लाई करना है यहाँ पे। ओके, देखिए मैं इसका मतलब समझाता हूँ। वो क्या बोलता है कि ट्रस्ट डीड कैसे होनी चाहिए, इर्रिवोकेबिलिटी क्लॉज होना चाहिए। क्योंकि ट्रस्ट कैसे बनती है कि एक जो सेटलर रहता है वो सेटलर क्या करता है, अपनी कुछ प्रॉपर्टी ट्रस्ट को देता है और वो संभालने के लिए ट्रस्टीज़ को अपॉइंट करता है। तो इसका मतलब है कि जो सेटलर जो प्रॉपर्टी देता है वो बाद में वापस नहीं लेना चाहिए। इसी को ही हम क्या कहते हैं, इर्रिवोकेबिलिटी क्लॉज। मुझे बोलने को नहीं आता क्योंकि मेरी लैंग्वेज ऐसी ही है। ओके, तो समझ में आ रहा है, नहीं आया तो छोड़ दीजिए। ओके, अगला पॉइंट है पंद्रह नंबर का। देखिए, association doesn't have clause that the beneficiaries are a section of the public. यानी वो कहता है कि जो भी संस्था काम करेगी वो कैसे हो जाएगी, पब्लिक एट लार्ज के लिए काम करनी चाहिए, किसी पर्टिकुलर ग्रुप के लिए नहीं करनी चाहिए। जैसे कि अगर कोई ट्रस्टीज़ है, ट्रस्टीज़ की फैमिली के लिए या फिर किसी छोटे से ग्रुप के लिए ऐसा होगा तो फिर वो ट्रस्ट नहीं कहलाएगी। ओके, चैरिटेबल ट्रस्ट नहीं कहलाए कहलाएगी। ओके, अगर ये ये क्लॉज नहीं है तो ऐड करना है आपको। ये ट्रस्ट के ही बार अगर ट्रस्ट है तो ये देखना है आपको। सोसाइटी है तो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सोसाइटी में बाय डिफ़ॉल्ट इस क्लॉज है, ऐसे माने जाते हैं। ओके, सोलह नंबर का क्लॉज है देखिए कि doesn't have any clause providing the event of dissolution. तो यहाँ कहता है कि अगर कभी सोसाइटी अगर बंद करनी है आपको, सॉरी ट्रस्ट बंद करनी है, तो ट्रस्ट की या फिर सोसाइटी की जो भी प्रॉपर्टी है वो किसी और दूसरे ट्रस्ट या सोसाइटी को दी जाएगी, ऐसा क्लॉज उसके अंदर होना चाहिए। वैसे तो जनरली क्लॉज रहता ही है, लेकिन गलती से नहीं रहा तो हमें क्या करना है, अमेंड करके सर्टिफाइड कॉपी फिर से अपलोड करनी है। ओके, सत्रह नंबर में क्या लिखा है कि जो भी प्रॉपर्टी है संस्था की, इनकम या प्रॉपर्टी, वो खाली संस्था के ऑब्जेक्ट के लिए ही काम में आनी चाहिए, only for the object of of the trust society, ये इसमें कहा है। तो ये तो ये क्लॉज होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो वही अमेंड कीजिए, अपलोड कीजिए। ओके, मुझे लगता है मैं आपको ज़्यादा ही डीप में समझा रहा हूँ। अठारह पॉइंट है देखिए कि बैंक अकाउंट फर्निश कीजिए बोल रहा है, अगर नहीं है तो मत कीजिए, है तो कीजिए। उन्नीस नंबर का पॉइंट है furnish returns, furnish copies of the returns. अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं तो अपलोड कीजिए, नहीं तो नो बोल के लिखिए। बाद में अगर ऑडिट रिपोर्ट में आपने जो भी खर्चे दिखाए हैं वो आपको नेचर वाइज आपको यहाँ पे बताना है। नेचर वाइज मतलब देखिए यहाँ पे एजुकेशन भी हो सकता है, रिलीफ ऑफ द पुअर भी हो सकता है, योगा के रिलेटेड हो सकता है खर्चा। तो जो भी नेचर ऑफ एक्टिविटी है आपको इस कॉलम में डालना है, कितना खर्चा किया है वो इस कॉलम में डालना है। मोड ऑफ एक्सपेंडिचर आपने कैश में पेमेंट किया है या फिर बैंक के माध्यम से, आपको इस कॉलम में डालना है। और इसका फ़ायदा किन किन लोगों को हुआ, अगर पॉसिबल है तो उनको नाम दीजिए, नहीं तो फिर बोलिए कि इतने सौ दो सौ लोगों को हमने इसका फ़ायदा हो गया। ओके, देखिए यहाँ पे लिखा है the above details are required to verify the genuineness of the activities. ऐसा नहीं है कि ऑडिट रिपोर्ट में डाल दिया कुछ तो बना दिया तो वो यकीन करेंगे, आपको प्रूफ करना पड़ेगा। ओके, मुझे लगता है सारे क्लॉजेस ख़त्म हो गए हैं। बीस क्लॉजेस हैं फ्रेंड्स, बीस, कभी कभी चौबीस भी क्लॉज रहता है। और देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या लिखी है, please upload the above information documents on और बिफोर, वो डेट छोड़ दीजिए। यहाँ पे लिखा है no need to attend personally, यानी आपको पर्सनली अटेंड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं, चाहे तो फिर किसी को, किसी पर्सन को ऑथोराइज करके आप विजिट के लिए एक दिन भेज सकते हैं। ओके, जो भी आपका कमिश्नर है या फिर जो भी रहेगा ऑफिसर, उसका नाम यहाँ पे रहता है। देखिए यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ रहता है, उसको जाके आप मिल सकते हैं। एड्रेस देखना है तो देखिए एड्रेस भी रहता है यहाँ पे, मैं आपको बताता हूँ स्टार्टिंग को कहाँ पे रहता है एड्रेस। देखिए एक एक मिनट, हाँ मैं दिखाता हूँ आपको एड्रेस, दिखाया नहीं इसके अंदर, ऐसा नहीं फ्रेंड्स एड्रेस रहता है। हम्म, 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 मुझे लगता है ये देखिए यहाँ पे रहता है, सॉरी देखिए यहाँ पे लिखा है, देखिए एड्रेस। अभी हर स्टेट का अलग होगा, मैं महाराष्ट्र का बता रहा हूँ तो महाराष्ट्र का बता रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ पे रूम नंबर भी बताया है, income tax office, PMT building, Shankar Seth road, Pune, Maharashtra. इसका इनका मेल आईडी भी है किसका, इस ऑफिसर का। ओके, और ये फ़ोन नंबर भी दिया है। ओके, तो आपको भी जैसे लेटर आएगा तो वहाँ का, वहाँ पे एड्रेस होगा, ईमेल एड्रेस होगा, सारी चीज़ें वहाँ पे होगी। ओके फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको सारा सारी चीज़ें क्लियर की है। अगर आपको फिर भी डाउट है तो कॉल कीजिए, लेकिन गाइडेंस पेड होगा, फ्री नहीं होगा। फ्री चाहिए तो यूट्यूब, गूगल जिंदाबाद। ओके फ्रेंड्स, और ये सारे फॉर्मेट्स जो आपको लगते हैं 12A के लिए रिप्लाई देने के लिए या फिर 80G के लिए रिप्लाई देने के लिए, तो सारे मेरे पास अवेलेबल है, आप चाहिए तो ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए फ़ीस लगेगी, मिनिमम लगेगी कम से कम। अगर टोटली फ्री चाहते हैं तो गूगल, यूट्यूब जिंदाबाद। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय, धन्यवाद।